सभी को नमस्कार। 19वीं और 20वीं शताब्दियों में संस्कृत में विपुल मात्रा में मौलिक साहित्य की रचना की गई और यह सातत्य 21वीं शताब्दी तक बना हुआ है। और जैसा मैं अनेक बार कहता रहा हूँ, यूट्यूब के इस चैनल पर अपने वक्तव्यों में भी कहता रहा हूँ कि 18वीं शताब्दी के पहले वैदिक काल तक पीछे जाते हुए जितना साहित्य है, उसको एक तरफ़ रख दें और 19वीं 20वीं शताब्दियों में जितना साहित्य संस्कृत में लिखा गया, उसको एक तरफ़ रखें तो मात्रा की दृष्टि से 19वीं और 20वीं शताब्दियों का संस्कृत का जो मौलिक वांग्मय है, नया साहित्य है, वह अधिक ही होगा। गुणवत्ता की दृष्टि से भी अनोखी उपलब्धियाँ समकालीन रचना कर्म ने संस्कृत में की हैं। विशेष रूप से इतिहास बोध और युगबोध की प्रवृत्तियाँ समकालीन संस्कृत साहित्य में परिलक्षित होती हैं। एक प्रवृत्ति आई कि स्वाधीनता संग्राम में जो तपपूत स्वतंत्रता सेनानी अपने जीवन की आहुति देते हैं 19वीं शताब्दी और 20वीं शताब्दी के पूर्वार्ध में उनके जीवन को विषय बनाकर कविताएँ, काव्य रचनाएँ की गईं, महाकाव्य बड़ी संख्या में लिखे गए, खंडकाव्य भी लिखे गए और गद्य भी लिखा गया। गांधी जी को लेकर तो बहुत अधिक बड़ी संख्या में संस्कृत में संस्कृत के कवियों ने साहित्य लिखा है। और गुजराती, हिंदी, मराठी ऐसी तीन चार भाषाओं को छोड़ दें तो मेरा यह दावा है कि अन्य किसी भाषा में गांधी को लेकर इतना विपुल रचनात्मक वांग्मय नहीं लिखा गया जितना संस्कृत में लिखा गया है। उसके विवरण प्राप्त हैं, प्रमाण हैं, हाथ को कंगन आरसी का क्या, वो पढ़े जाते हैं, उन पर शोध कार्य होता है। बड़ी संख्या में महाकाव्य, खंड काव्य, गद्य में जीवनियाँ गांधी को लेकर लिखी गई। नेहरू को लेकर भी विपुल साहित्य संस्कृत के कवियों ने, पंडितों ने लिखा है। नेहरू की पुस्तकों का अनुवाद हुआ संस्कृत में, बहुत अच्छा अनुवाद किया गया है। उनकी आत्मकथा का भी अनुवाद हुआ संस्कृत में। लाल बहादुर शास्त्री पर भी रचनाएँ संस्कृत के कवियों ने और पंडितों ने की हैं। यह कदाचित इस पर ध्यान कम दिया जाता है कि संस्कृत के जो कवि हैं वे अपने युग पुरुषों के प्रति।
सचेत रहे हैं और उनकी लेखनी चलती है ऐसे पुरुषों पर। लाल बहादुर शास्त्री पर क्यों नहीं चलेगी? रमेश चंद्र शुक्ल उल्लेखनीय साहित्यकार हैं। बीसवीं शताब्दी के 1909 में उनका जन्म हुआ था। पूरी बीसवीं शताब्दी में उनका रचना कर्म फैला हुआ है। उन्होंने गद्य में खूब लिखा, नाटक भी लिखे हैं, काव्यशास्त्र के ग्रंथ लिखे हैं। पुराण उन्होंने नया लिखा संस्कृत में, नए युग का नया पुराण उन्होंने लिखा। मुक्तक काव्य, लघु काव्य उन्होंने लिखे, इतिहास के ग्रंथ लिखे। विपुल वांग्मय रमेश चंद्र शुक्ल का संस्कृत में है। गांधी गौरवम उन्नीस सौ उनहत्तर में जब गांधी जी की शताब्दी मनाई जा रही है, इंद्रवज्रा छंदों में उन्होंने लिखा, लाल बहादुर शास्त्री चरितम, ये चरित काव्य इनका है, एक सौ छियासी पद्य इसमें है। पूरा जीवन चरित लाल बहादुर शास्त्री का लिखा है और अंत में शास्त्री जी की ताशकंद यात्रा और उनके मृत, उनकी मृत्यु, उसकी करुणामय निरूपण के साथ यह खंडकाव्य समाप्त होता है। नवभारत पुराणम जैसा मैंने कहा कि लिखा रमेश चंद्र शुक्ल ने और ग्यारह अध्यायों में यह पुराण है। इसमें नए भारत की अनेक रचनाएँ, नए भारत की अनेक घटनाएँ वर्णित हैं। दूसरे जो बड़े कवि और हमारे युग के महान कवि हैं और कदाचित आधुनिक काल के संस्कृत में सबसे बड़े आचार्य भी काव्यशास्त्र के ये हैं, आचार्य रेवा प्रसाद द्विवेदी। तीन महाकाव्य उनके हैं, उत्तर सीता चरितम, स्वातंत्र्य संभवम और कुमार संभवम। ये बड़े महाकाव्य हैं। गद्य में भी रेवा प्रसाद द्विवेदी जी ने खूब लिखा है। पद्यों में तो बहुत अधिक लिखा ही है और उनकी शास्त्र रचनाओं का तो कहना ही क्या है। साहित्य सुकुमार वस्तु दृढ़ न्याय ग्रह ग्रंथिले काव्ये वा मयि संविधातरि समम लीलायते भारती। नैषधकार ने जिस तरह से अपने लिए कहा, उसी तरह से रेवा प्रसाद द्विवेदी जी के लिए एकदम यह सटीक रूप में लागू होती है कि चाहे कविता की कोमल सुकुमार वस्तु हो, संवेदनशील विषय हो, रस प्रवाह से संवक्त संप्रक्त काव्य तरंगिणी हो, उसकी धारा बहाने में भी वे ही हैं, वे ही वे ही हैं। और शास्त्र की प्रखर तर्क से कर्कश जो रचनाएँ हैं, परिपक्व चिंतन से समन्वित, उनके निबंधन में भी पटु वे हैं। स्वातंत्र्य संभव जो उनका दूसरा महाकाव्य है, उत्तर सीता चरितम के 22 वर्ष बाद ये सामने आया। वर्तमान भारतवर्ष का पूरा इतिहास इसमें उन्होंने पिरो दिया है। 28 सर्गों में 1990 में यह पहली बार प्रकाशित हुआ।
मूल मात्र इसका प्रकाशित हुआ। सन 2000 में हिंदी अनुवाद के साथ प्रकाशित हुआ। दूसरा संस्करण उसमें 28 के स्थान पर 33 सर्ग हो गए। और जो मेरे पास जानकारी है, तीसरा संस्करण इसका निकला और <clears throat> उसमें पचहत्तर सर्ग हुए। और इसके पश्चात भी इसमें सर्ग संख्या में वृद्धि हुई है। सदाशिव द्विवेदी बताते हैं कि इक्यासी सर्ग इसके लिखे गए। यह बड़ा महाकाव्य है, संस्कृत के सबसे बड़े महाकाव्यों में से एक है। तो महाकाव्य नाम लेने से नाक भौं सिकोड़ने की आवश्यकता नहीं है। संस्कृत में तो बहुत सुंदर महाकाव्य आधुनिक काल में लिखे गए। हिंदी में, अन्य भाषाओं में जयशंकर प्रसाद की कामायनी के पश्चात वैसे महाकाव्य नहीं लिखे गए, वो बात अलग है। पर यह तो एकदम नए युग पर नया महाकाव्य लिखा गया और कवित्व की दृष्टि से बड़ा प्रकर्ष इसमें है। चाहे रेवा प्रसाद द्विवेदी इंदिरा गांधी का वर्णन करें, चाहे नेहरू का वर्णन करें, चाहे अन्ना हजारे का वर्णन करें, क्या शब्द चित्र खींचा है अन्ना हजारे का। बिल्कुल एक एक शब्द स्वभावोक्ति में उनके स्वरूप को साकार करता है, ऐसा यह महाकाव्य है। और पचहत्तर सर्गों में इसके छह हजार चौसठ पद्य हो चुके थे, इक्यासी सर्ग इसके बाद में पूरे हुए। सदाशिव द्विवेदी जो इसके रेवा प्रसाद द्विवेदी जी के रचना संसार के साहित्य कर्म के अच्छे अध्येता हैं और स्वयं साहित्य के, साहित्य शास्त्र के हमारे समय के श्रेष्ठ विद्वानों में से भी एक हैं। वह यह मानते हैं कि महा, इस महाकाव्य का भावलोक दार्शनिक रहस्यों और प्रतीकों से समन्वित है समन्वित है। इस महाकाव्य में अठारहवें सर्ग में श्रीमल लाल बहादुर शास्त्री का जीवन चरित आया है। नेहरू जी के अवसान के पश्चात किस प्रकार से वे प्रधानमंत्री का पद संभालते हैं, इसका वर्णन किया गया है। किस प्रकार से वे देश को नई दिशा देते हैं, कुशल अपने नेतृत्व के द्वारा इसका वर्णन किया गया है। तत्पश्चात उनकी ताशकंद यात्रा, उनकी मृत्यु, यह अठारहवें सर्ग का विषय है। उसके आगे के सर्ग में ललिता शास्त्री का करुण विलाप है। यह पूरा का पूरा ही जो निरूपण आचार्य रेवा प्रसाद द्विवेदी का है, बहुत ही सुंदर है और उज्जवल है। आचार्य रेवा प्रसाद द्विवेदी जी की लेखनी बहुत पारदर्शी रूप में वे चरित निबद्ध करते हैं। रेवा प्रसाद द्विवेदी जी, आचार्य रेवा प्रसाद द्विवेदी, लाल बहादुर शास्त्री का। और अठारहवें सर्ग में शास्त्री जी के जन्म का वर्णन करते हैं और उनके स्वरूप का वर्णन करते हैं।
पंजाब की धरती पर किस प्रकार से अध्ययन आदि उन्होंने किया, बाल्य उनका व्यतीत हुआ। लालोत्र लाजपत राय इति प्रतीतो प्रतीतः पालोनुबंग भुवि पाल इवापरान्ते, तामेव यत्र दुरमत्र महा दुरमत्र युगे महार्हां राष्ट्राय हंत वहति स्म सकर्म योगः। इस पंजाब की धरती पर लाला लाजपत राय उसी प्रकार हुए जिस प्रकार जिस प्रकार बंगाल में पाल और अपरांत अर्थात महाराष्ट्र के क्षेत्र में बाल हुए थे। ये सब कर्मयोगी बनकर राष्ट्र की उस गुरु धुरा को संभाले रहे, जो स्वयं बहुत ही महार थी, बहुमूल्य थी। लाहौर का वर्णन किया है और उसी के आगे लिखा है, ताम किंतु शास्त्री विरुद्ध स महान मनीषी नैवाक्षिपत स्वतनयमिव दत्त पूर्वाम नैवाक्षिपत स्वतनयामिव दत्त पूर्वाम अर्थेषु यः खलु शुचिः स शुचिर्मनुष्यः स्वप्नेऽपि तं न परिलिप्सति वै परश्री। बड़ी प्रौढ़ भाषा है और जो रेवा प्रसाद जी पद्य लिखते हैं, वे तो माघ और श्रीहर्ष के कवित्व से होड़ लेते हैं। और कालिदास की भी उनकी कविता वैदर्भी रीति को वर्ण, वैदर्भी रीति का, वैदर्भी का वर्ण करती है। शास्त्री जी के संबंध में कहा है कि उस महामनीषी लाल बहादुर शास्त्री ने उसी लाहौर की भूमि को दत्तपूर्वा तन्या के समान अपनाया और अर्थ शुचिता उनमें थी, वास्तव में वे शुचि थे। इसलिए स्वप्न में भी परश्री दूसरे की लक्ष्मी के लिए लिप्सा, परिलिप्सा परिलिप्सा उनमें आ ही नहीं सकती थी। को वा परो वसुमती वलयेत्र भूमना कालेन पश्यति विचित्र चरित्र नाट्ये। यः सुंदरी मुपगता स्वयमार्यशीलः कामे क्षणो न परिपश्यति नापि लक्ष्मी। उनके अपरिग्रह की और काम, क्रोध, मद, मोह इत्यादि जो विकार है उनसे किस प्रकार से मुक्त थे, इसका चित्रण किया है। यह वसुमती वलय लंबी अवधि में चरित्रों के विविध नाट्य देखता आ रहा है, इस पर दूसरा कौन है आर्यशील जिसने स्वयं पास में आई सुंदरी को काम भरी दृष्टि से न देखा हो? सुंदरी भी ऐसी वैसी नहीं अपितु, ऐसी जिसके साथ संपत्ति भी हो। एको बभूव शिवराज इति स्वराष्ट्र रक्षाचण सुचरितैरधुनापि काले। अन्यच्च शास्त्री विरुद्ध सुमहानसौ सन् नेता यतीव नहीं संयम मच्छिनद्यः। ये शास्त्री जी के संबंध में ही यह कहा जा सकता है, यद्यपि नेहरू जी का भी बहुत सुंदर वर्णन किया, अन्य का भी वर्णन किया, लेकिन जो शास्त्री जी के बारे में केवल उन्हीं के बारे में कहा जाएगा, वो रेवा प्रसाद जी ने यहाँ कह दिया है। और उन्होंने कहा कि इस युग में भी सुचरितों से अपने राष्ट्र की रक्षा में परायण एक तो शिवाजी हुए थे और दूसरे ये महान शास्त्री जी हुए जिन्होंने नेता होते हुए भी यति जैसा व्यवहार किया और संयम को नहीं छोड़ा। अन्य अन्यच्च शास्त्री विरुद्ध सुमहान असौ सन नेता यतीव नहीं संयममच्छिनद्यः। धीरः स खलु, धीरः स एव खलु यो विषमेऽपि वात्या चक्रे चराचर चमत्कर्णैकदक्षे। नोपस्पृशीति चलतां क्षरणां स्वचेतोर् स्वचेतो धातुर्न कांचिदपि धिक्करणां च मातुः। अनुप्रास की झनकार के साथ यह शब्दावली चलती है, ओजस्वी रूप में है। कहते हैं कि धीर तो वह है जो आंधी के चराचर चमत्करण दक्ष चक्र में भी नहीं डिगता है और मन से पिघलता नहीं और माँ के दूध को लजाता नहीं है। और ये जो माँ के दूध को लजाता नहीं, इसका हिंदी में, ये जो हिंदी का मुहावरा है, उस, उसके समतुल्य जो संस्कृत में बंध रचा है, नोपस्पृशीति चलताम शरणाम सचेतो धातुर्न कांचिदभिधिकरणाम समातु च मातु। आगे कहा है, सत्तून पिबंती निज धर्म रता महांत संत सुखम ससुतदार कुटुंब वर्गाः। दृष्टिं क्षिपन्ति नहीं किंतु परस्य पिंडे ब्रह्मांड तैस्तुमसि हंत धृतः नृदेवैः, धृतो धृतम नृदेवैः। अपने धर्म में लगे हुए महापुरुष, पुत्र, स्त्री और कुटुंबी जनों के साथ खुशी खुशी से सत्तू पीकर रह लेते हैं, रह लेना पसंद करते हैं, परंतु किसी अन्य के पिंड पर दृष्टि डालना पसंद नहीं करते। हे ब्रह्मांड, उन्हीं नृदेवों से तुम बचे हुए हो, धरती तुम बची हुई हो, ऐसा न कह करके हे ब्रह्मांड तुम उनसे बचे हुए हो, ऐसा कहते हैं। यह बड़ी समृद्ध पदावली में शास्त्री जी के चरित्र का वर्णन यहाँ पर किया है और आगे किस प्रकार से ताशकंद वे जाते हैं। रूसा अयूबमिव शास्त्रिणमेतमस्मिन् संधान में संधान से तव इवातितरां कराले। काले समा जुहूरार्ति हरत्व दीक्षा दक्षा परस्य नगरे खलु ताशकंदे। पाक के आक्रमण के समय रूस बना संधान का सेतु और इस अतीव कराल काल में अयूब को और उसी प्रकार शास्त्री जी को रूस ने आमंत्रित किया ताशकंद नगर में। रूस दूसरों का संकट दूर करने के लिए एक प्रकार से इस समय व्रत लिए हुए था।
ऐसा कहते हैं। यत् संधिपत्रमिह लाल बहादुरेण संभावितं मतिमतामपि निजाक्षरेण। संभावितं मतिमतापि निजाक्षरेण। प्रेत प्रशांति यजनेन समान माने तस्मिन्नसौ अधित अंतः विस्वय स्वमेव। यहाँ से बहुत करुण मार्मिक प्रसंग है और कहते हैं कि लाल बहादुर शास्त्री ने मतिमताम वर होते हुए, ये संस्कृत के बड़े अच्छे मुहावरे हैं तो बुद्धिमानों में भी जो सबसे बड़े बुद्धिमान हैं, ऐसे मतिमताम्बर होते हुए उन्होंने संधि पत्र पर अपने हस्ताक्षर कर दिए और संधि पत्र को अपने हस्ताक्षरों से सम्मानित तो किया, परंतु वह प्रेत शांति के यज्ञ जैसा था, उसमें भविष्य वे स्वयं बन गए। अंतिम श्लोक जो इक्यासीवां श्लोक है अठारहवें सर्ग का, स्वातंत्र्य संभव महाकाव्य में, उसमें वो कहते हैं, यद्यपि निज भटानां शोणितानां मशीभिः कविकुलतिलकोऽयं राष्ट्रकाव्यं न्यभांसीत्। अति तनिषत सोऽस्मिन् पुष्पिकामन्त्य सर्गो पुष्पिकामन्त्य सर्गोत्तम परिणति भूतात्मनः शोणित शोणितेन। मालिनी छंद जो अंत, सर्ग के अंत में संहार में मालिनी छंद लिखा जाता है प्रायः, उससे उपसंहार इस सर्ग का किया है। करुणरस का अवतरण इसके इसके द्वारा किया है। कविकुल तिलक लाल बहादुर शास्त्री ने अपने भट्टों के रक्त की स्याही से एक लघु काव्य लिख दिया था। उसके सर्वोत्तम अंतिम सर्ग की पुष्पिका अपने ही रक्त से उन्होंने लिख डाली। बहुत ही मार्मिक प्रसंग ये, कितने सधे हुए ढंग से कालिदास इस प्रकार से संयम के साथ परम कारुणिक प्रसंग को बांधते हैं। उस तरह का कलात्मक संयम भी है। उसके बाद उन्नीसवां सर्ग है, यह पूरा करुण रस का प्रसंग है और इसमें बहुत ही सुंदर एक तो लाल बहादुर शास्त्री के हाथ से लिखे हुए पत्र का जो संस्कृत में पद्यों में अनुवचन किया है। भारत माता पुत्र एष ते लाल बहादुर नामा, गरलम पिबति ताशकंदे तव पदयो शतम प्रणामा। ये उन्होंने शास्त्री जी जो कहना चाहते होंगे, कहना चाहते हो रहे होंगे, उसको गीत में बाँध दिया है। भारत माता शतम प्रणामा। ये बहुत भाव विगलित होकर के भी रेवाप्रसाद द्विवेदी जी ने उनकी वाणी को संस्कृत में उतार दिया है। और ये बड़े सुंदर शब्दों में उन्होंने उतारा है। इसमें इस प्रकार के भारत माता शतम प्रणामा शीर्षक से गीत हैं और यह तो लंबा प्रसंग है, कई गीत उन्होंने लिख डाले हैं इस प्रकार के। बड़ा ही अध्येतव्य पूरा प्रसंग है। ये रेवा प्रसाद जी की ही लेखनी है जो ऐसा चमत्कार कर सकती है कि लालबहादुर शास्त्री की वाणी को उन्होंने संस्कृत गीतों में, संस्कृत छंदों में और जितने ऊर्जस्वी रूप में उतारा है, यह अद्भुत उपलब्धि कही जा सकती है संस्कृत कविता की। बीसवां सर्ग फिर आता है इसके बाद, इसमें विलाप है और किस प्रकार से देश बिलख उठा है शास्त्री जी के निधन के बाद इसका चित्रण है। विलपति कभी काले एवं विधे समुपस्थिते व्यसति कलिस्तीक्ष्णान् दन्ताङ्कुरान् परिदर्शयन्। विसृजति दृशां बाष्पोत्पीडां पात्पोत् विसृजति दृशां बाष्पोत्पीडांस्ततिः परिब्रह्मितानपि सुमनसां प्रत्यक् चैतन्य मात्र विहारिणाम। समय ऐसा फिर उपस्थित हो गया कि समय ही बिलखने लगता है और है और लगता है और कभी तीक्ष्ण दंतांकुरों को पीस पीस कर हंसने लग कली होना चाहिए। कभी विलाप करता है और कली कली आगे दिया है, कली तीक्ष्ण दंतांकुरों को पीस कर हंसता है, कई हंसता है कलिकाल। और प्रत्यक्ष चैतन्य मात्र में रहने वाले एकांत साधक विद्वानों की आँखें भी अश्रु बहाने लगती हैं। मोटी मोटी धाराएँ उनके आंसुओं से फूट पड़ती हैं। विसृजति दृशाम बाष्पोत्पीड़ांस्ततिः परिब्रह्मितान अपि सुमनसाम प्रत्यक्ष चैतन्य मात्र विहारिणाम। जो प्रत्यक्ष चैतन्य मात्र विहारी तत्वबोध में रमने वाले ज्ञानी हैं, उनके भी धारा प्रवाह अश्रुपात होने लगता है। ऐसा समय शास्त्री जी के निधन के पश्चात आया। भवति हृदय द्वेदी भावेन तीव्र हलाहल प्रतिभटधुरं वोढुं शक्तेन हन्त खिलीकृतं व्रजति विलयं सद्यो लोके त्रय प्रतिमा परम मह उपचिति सृष्टा अंधम तमः प्रतिपद्यते। करुण रस और जो विषाद का वातावरण है वो कैसे चित्रित किया जाता है, उसका उदाहरण इन्होंने प्रस्तुत किया है। हृदय तीक्ष्ण हलाहल के प्रतिस्पर्धी द्वेदी भाव से अवरुद्ध होने लगता है। अंतरात्मा का असाधारण तेज छिपने लगता है और अंधकार अं, अंधम तमस दृढ़ वृद्धि को प्राप्त करने लगता है। बहुत कारुणिक शब्दावली इसके बाद। है और देश में क्या हाल है, इसका चित्रण किया है। उपवनलता द्रोणी मेणी प्रियस्य विविक्षतः क्षिपति नयने दीर्घे कारस्कारः स्वयमहोरजः तदपि न विषम काकोदर्या काकोदर्या ज्वलत् परिपस् परिपस्पृशीत्यः नियतेश्चित्ते पेशोद्य वेपथुरीक्षते।
हरणी का प्रिय हिरण क्या बुरा कर रहा है यदि वह चाह रहा है कि हरिणी अपनी हरिणी के साथ उद्यान लता की झुरमुट में प्रवेश कर जाए, परंतु उसके दीर्घ नेत्रों में अपनी धूल डाल रहा है। यह जो किमाच या कारस्कर है, ये नवीन उपमान लिया है। किमाच की फली होती है, त्वचा को बहुत कष्ट देती है और धूल की काली नागिन की ज्वाला के उगलते विष में बुझी सी यह है कारस्कर या किमाच। यह देखकर नियति का हृदय भी कांप उठता है। इस प्रकार से यह भारत के शोक का वर्णन है। शरट निटिलम काकोदर्यात मुखा, काकोदर्या मुखात प्रति सृत्वरे स्तवन चतुरे जिह्वा द्वंद्वे निशम्य निजाम स्तुतिम। यह ही समये कंपा झंपोत्तरान दददीक्षते। रचति तराम चित्रम तस्यैव किंच रसात् जगत। इस प्रकार से वो कहते हैं कि काकोदरी सर्पिणी के मुख से बाहर आती दोनों जिह्वाएँ लपलपाती बाहर निकल रही हैं। और यह भारत की स्थिति का वर्णन उन्होंने किया है। इस पूरे सर्ग में ललिता शास्त्री का भी करुण विलाप है। देश की जो स्थिति है शास्त्री की, शास्त्री जी के प्रयाण के पश्चात उसका चित्रण किया गया है। यह तीन सर्गों में, इतने बड़े महाकाव्य में पूरे तीन सर्ग बड़े बड़े आचार्य रेवाप्रसाद द्विवेदी जी ने लालबहादुर शास्त्री के जीवन और देश के प्रति उनके अवदान को और उनके शहीद होने की जो सारी घटना है, उसको अर्पित किए हैं। इसके पश्चात भी लालबहादुर शास्त्री पर साहित्य संस्कृत में प्रकाशित होता रहा है। शंभुदयाल अग्निहोत्री संस्कृत के अच्छे महाकवि और शास्त्रकार हैं। संवत दो हज़ार अंठानवे में अर्थात 1941 में फर्रुखाबाद में उनका जन्म हुआ। एक रसानंद महाविद्यालय मैनपुरी में और सर्वोदय सर्वोदय महाविद्यालय पिपरगांव में वे अध्यापन करते रहे हैं। और कई रचनाएँ उनकी हैं, उन पर शोध कार्य हुआ है। विपुल वांग्मय है शंभुदयाल अग्निहोत्री का। और शालिनी उनका खंडकाव्य है, लालबहादुर शास्त्री के जीवन पर आधारित है। और लालबहादुर शास्त्री के संपूर्ण जीवन चरित के साथ ललिता शास्त्री का भी जीवन, उनके साथ ललिता शास्त्री की भी जो पूरी जीवन यात्रा है।
उसका चित्रण अपने इस शालिनी खंडकाव्य में शंभू दयाल अग्निहोत्री ने किया है। शास्त्री जी के निस्वार्थ सेवा भाव और त्याग की ऊर्जस्वी गाथा इन्होंने शालिनी खंडकाव्य में पिरोई है। इन्हीं शंभुदयाल अग्निहोत्री का नेहरूदयम महाकाव्य भी है। यह मोतीलाल नेहरू से लगाकर नेहरू जी की राहुल और प्रियंका गांधी तक की पीढ़ियों का इतिहास इसमें लिखा गया है। प्रसंगवश इसमें लाल बहादुर शास्त्री के जीवन चरित्र का भी निरूपण किया गया है। संस्कृत के कवि इतिहास के फलक को समेटते रहे हैं और ऐतिहासिक महाकाव्य संस्कृत में मध्यकाल में बहुत बड़ी संख्या में लिखे गए, मुगल काल में लिखे गए, राजस्थान के राजाओं पर अनेक ऐतिहासिक महाकाव्य संस्कृत में लिखे गए, जिनमें ऐतिहासिक वृत्तांत भी प्रामाणिक रूप से आए हैं और आधुनिक काल में भी ऐतिहासिक महाकाव्य संस्कृत में लिखे गए। यह जो ऐतिहासिक महाकाव्यों की धारा है, इसमें कविता और इतिहास दोनों गलबाही करते हैं। यह संस्कृत में बनी हुई है, शास्त्री जी भी इसका विषय बनते हैं संस्कृत में। एक अद्भुत कार्य शास्त्री जी को अनुपम श्रद्धांजलि देने के लिए महामहोपाध्याय श्रीपाद दामोदर सातवलेकर ने किया। शास्त्री जी का अवसान जिस साल में हुआ है, उस साल श्रीपाद दामोदर सातवलेकर अपने जीवन का लगभग सोवां वर्ष पूरा कर रहे हैं। 102 वर्ष की आयु में उनका निधन हुआ है और शायद छियानवे वर्ष के वे रहे होंगे जब उन्होंने संकल्प किया कि संस्कृत में त्रैमासिक पत्रिका अब निकलेगी पारडी से, गाँव गुजरात में जिस पारडी में रहकर के कार्य करते थे, जहाँ रहकर के उन्होंने 400 ग्रंथ लिखे, अपने प्रेस में प्रकाशित किए, उनके प्रूफ देखे एक एक के और प्रकाशित किए। वही श्रीपाद दामोदर सातवलेकर जो स्वतंत्रता संग्राम के भी बड़े सेनानी रहे हैं, उन पर मैंने खूब चर्चा की है। उसको सुनिए और जानिए कि युग पुरुष हमारे ये हैं, ये भी हैं। सारे पंडित अंग्रेज़ों की चाटुकारिता नहीं करते रहे। कई कई पंडित थे जो जेल में गए, जो लड़े, जिन्होंने क्रांति पर संस्कृत में लिखी कविताएँ, रचनाएँ। सातवलेकर का तो कहना ही क्या है। तो सोवें वर्ष में पहुँच करके सातवलेकर जो वो अमृतलता पत्रिका निकाल रहे हैं, उसी समय दुर्भाग्य से लाल बहादुर शास्त्री का अवसान हो जाता है। अमृतलता पत्रिका के विशेषांक निकाले हैं सातवलेकर ने। अद्भुत पत्रिका थी ये। सातवलेकर बड़े चित्रकार थे अपने समय के, उनका तो स्टूडियो था, जे जे स्कूल ऑफ़ आर्ट से उन्होंने ट्रेनिंग ली थी, उनकी अच्छी बढ़िया खासी आमदनी हो रही थी। कैसे वो वेद की तरफ़ चले गए, कैसे फिर वो स्वतंत्रता संग्राम में कूद पड़े, कैसे जेल में भी रहे, कैसे अंग्रेज़ सरकार उनको ढूंढती फिरती थी, वो चले गए वहाँ पंजाब में।
इस सब की तो कहानी है, लेकिन वो सौ साल की उम्र में पहुँचते हुए ये दुखद घटना जब घटती है तो अपनी पत्रिका का लाल बहादुर शास्त्री अंक निकालते हैं। ये कैसे किसी इतने बड़े युग पुरुष को एक युग पुरुष श्रद्धांजलि देगा तो क्या-क्या करेगा, ये इस पत्रिका से हम देखते हैं। ये इसका उन्नीस सौ छाछठ में छपा हुआ लाल बहादुर शास्त्री अंक मेरे हाथ में है और दुर्भाग्य से ये बहुत समय से रखा हुआ, मेरे घर में अमृतलता पत्रिका आती थी, मेरे पिताजी इसमें कविताएँ भेजते थे। मैंने भी इसमें जब बीए में था तो मैंने अपनी कहानियाँ भेजी, वो छपी। ये उन्नीस सौ पैंसठ छाछठ में मेरी कहानियाँ इसमें छपी। उसी समय उसी समय ये अंक भी आया था घर में, क्योंकि मैं भी इसका लेखक था, मेरे पास ये रखा रहा। इसके मुखपृष्ठ पर लाल बहादुर शास्त्री का चित्र था। वो कई नगरों में कई जगह पत्रिकाओं के गट्ठर लेकर आव्रजन प्रव्रजन माइग्रेशन में करता रहा। मुखपृष्ठ इसका कहीं मिल गया है गट्ठर में, लेकिन इसकी विषय सूची पर दृष्टिपात करते हैं तो लाल बहादुर शास्त्री का एक सुंदर वक्तव्य नवनीत में जो छपा था उसको सुंदर संस्कृत में अनुदित किया गया है। आरंभ में डॉक्टर सर्वेपल्ली राधाकृष्णन राष्ट्रपति थे। राष्ट्रपति के रूप में उन्होंने जो वक्तव्य जारी किया था लाल लाल बहादुर शास्त्री के निधन पर, उसका सरल संस्कृत में अनुवाद इसमें दिया गया है। स्वयं संपादकीय बहुत अच्छा डेढ़ पृष्ठ का श्रीपाद दामोदर सातवलेकर का है। और उसके साथ पूरी पत्रिका तो संस्कृत की थी, परिशिष्ट में कभी-कभी हिंदी में संस्कृत व्याकरण के संबंध में कुछ पृष्ठ इसमें छपते थे, लेकिन इस अंक में थोड़ा अपवाद हुआ है। इस अंक में उन्होंने उन लोगों के पत्र छाप दिए हैं लाल बहादुर शास्त्री अंक के लिए जिनसे उन्होंने संपर्क किया, और किन-किन से कितनी भारत के किन-किन प्रांतों तक सातवलेकर जी ने इस पत्रिका के इस अंक के लिए संपर्क किया है। ये इसके दो पृष्ठों में जो ये जो पत्र छपे हैं उससे जाना जा सकता है कि क्या स्वप्न था उनका, कैसे मैं श्रद्धांजलि दूँगा। राष्ट्रपति के यहाँ से पत्र है, राष्ट्रपति के यहाँ से तो उनके सचिव का ही पत्र आता है तो ठीक है। फिर गुजरात के गवर्नर के यहाँ से भी पत्र है और उसी प्रकार से महाराष्ट्र के गवर्नर के यहाँ से पत्र है। लेकिन संपूर्णानंद को जो पत्र गया है वो अपने दस्तखतों से स्वयं पत्र अपने हस्ताक्षरों से भेजते हैं। संपूर्णानंद जी को तो उन्होंने लिखा तो था कि आप लेख भेजिए, लेकिन संपूर्णानंद जी ने उत्तर दिया है, प्रिय सातवलेकर जी, आपका पत्र, मुझे आपका पत्र मिला था। इधर मैं बहुत दिनों से रुग्ण रहा हूँ।
अब कुछ कुछ स्वस्थ हो रहा हूँ। मुझे स्वयं दुख है कि श्री लाल बहादुर शास्त्री संबंधी अंक के लिए कुछ न लिख सका। मैं इस अंक की सफलता के लिए अपनी शुभकामनाएँ भेजता हूँ। आपका संपूर्णानंद संपूर्णानंद राजपाल, राज्यपाल, ये 22 अप्रैल उन्नीस का पत्र है। श्री प्रकाश ये महाराष्ट्र के गवर्नर थे, उनका भी इसी प्रकार से व्यक्तिगत पत्र है और थोड़ा सा लिखकर आपकी सेवा में भेज रहा हूँ, ऐसा उन्होंने लिखा है और इससे आपका काम चल जाए तो मुझे भी संतोष होगा। वास्तव में आप धन्य हैं कि आप अभी तक इतने उत्साह के साथ अपने शुभ कार्यों में लगे हुए हैं। ईश्वर आपको स्वस्थ प्रसन्न रखे। ये लोग सब जानते हैं कि सातवलेकर जी गांधी जी के साथ काम करते रहे हैं, सातवलेकर तिलक के साथ भी रहे हैं। श्री प्रकाश हुए चाहे संपूर्णानंद हुए, वो सातवलेकर क्या हैं सब अच्छी तरह जानते हैं। वो लोग लिख रहे हैं। उसी प्रकार से अन्य लोगों के पत्र हैं इसमें। और वामनोयम त्रिविक्रम इस शीर्षक से संपादकीय है। सातवलेकर जी तो बड़े शास्त्रविद हैं, वेद के विद्वान हैं, तो उन्होंने लाल बहादुर शास्त्री की वामन कैसे विराट होता है इस पूरे रूपक को लेकर के और उनके संबंध में चर्चा की है, चर्चा की है। और शिवाजी भी वामन थे, तो एक वामनावतार वो हुए, दूसरे वामनावतार फिर हमारे समय में लाल बहादुर शास्त्री हुए। सौ कलौ अपि वामनावतार भूता श्री लाल बहादुर असुरानुयायिनः देशद्रोहिणा पाकिस्तानीयान विजित्य लोकत्रयेपि स्वयश प्रसार्य असुरराज्ञः पाकाधिपतेः अयूब खानस्य यशः पातालगामी चकार इति प्रात्यक्षिकी गाथा। यह सातवलेकर जी का गद्य है, बहुत सुंदर गद्य है। संपादकीय स्वयं लिखते थे और संस्कृत बहुत अच्छी लिखते रहे सौवें वर्ष तक, एक सौ एकवें वर्ष तक। और सरल संस्कृत है लेकिन ओजस्वी संस्कृत है। उसी प्रकार से एक लेख अलग से फिर लिखा है संपादकीय अतिरिक्त, संपादकीय के अतिरिक्त सातवलेकर जी ने ही इसमें है। और इसमें लाल बहादुर शास्त्री के जो असाधारण गुण हैं उनका वर्णन किया है और कितनी कठिन चुनौतियों में उन्होंने देश को संभाला, इसकी चर्चा की है संस्कृत में। यह सुंदर लेख है। उसके पश्चात वासुदेव शरण अग्रवाल का छोटा सा लेख इसमें है। अभी संस्कृत में स्वयं लिख करके वासुदेव शरण अग्रवाल ने भेजा है या उन्होंने हिंदी में लिखकर भेजा था, उसका अनुवाद किया गया है, यह सूचना इसमें नहीं दी है। वासुदेव शरण अग्रवाल संस्कृत के अच्छे पंडित थे, मुझे लगता है कि संस्कृत में ही लिख करके उन्होंने भेजा होगा। अच्छा लेख है छोटा सा, क्योंकि जो अनुदित किए हैं उनके नीचे सूचना दी गई है कि ये अमुक पत्रिका से हिंदी से अनुदित किए गए हैं। नारायण शास्त्री कांकर अच्छे कवि हैं संस्कृत के बीसवीं शताब्दी के, उनकी कविता है इसमें।
ग्यारह श्लोकों की करुण रस की कविता है। लाल बहादुर शास्त्री नाम ताश कंदे अकस्मात स्वर्गवासात तदीय जननी विलाप। लाल बहादुर शास्त्री की जननी के विलाप को लेकर के यह कविता लिखी है। फिर लाल बहादुर शास्त्री के बाल्य जीवन पर लेख है और महामहोपाध्याय उमेश मिश्र, जो संस्कृत पंडित परंपरा के बड़े नक्षत्र हैं बीसवीं शताब्दी में, उनका संस्कृत में अच्छा लेख है, सृजति तावद अशेष गुणाकरम इस शीर्षक से। और शास्त्री जी के कुछ संस्मरण हैं, सुंदर संस्मरण हैं, उन पर लेख हैं। लक्ष्मी नारायण द्विवेदी, जो कायमगंज में रहते थे, वो संस्कृत के बड़े महाकवियों में से हैं, उनका महाप्रस्थानम शीर्षक से खंडकाव्य इसमें है। ये शास्त्री जी का जो महा, महाप्रयाण है, उसको लेकर के मुंशी राम शर्मा हिंदी के बड़े आचार्य रहे हैं, उनका लेख है, यह मुझे लगता है कि अनुदित किया गया है। कानपुर में रहते थे मुंशी राम शर्मा सोम और सुधीर कुमार गुप्त संस्कृत के आचार्य रहे हैं जयपुर में और उनका लेख है इसमें। कविताएँ भी हैं बहुत सारी, शास्त्री जी के वेशभूषा, अनासक्ति, निष्प्रहता और संत स्वभाव पर संस्मरण है। काहिरा में राष्ट्राध्यक्ष सम्मेलन सम्मेलन में किस प्रकार से उन्होंने वक्तव्य दिया और जो अडिग रहना उनका है, उस पर चर्चा की गई है। एक लेख में नैनी कारागार में जिस प्रकार से वो रहते थे, उनकी पुत्री पुष्पा बीमार हो गई और उसमें क्या धैर्य था लाल बहादुर शास्त्री का। ये मार्मिक लेख है, इसमें नवल किशोर कांकर बड़े कवि हैं संस्कृत के, उनकी कविता श्रद्धांजलि शीर्षक से इसमें छपी है। भक्तप्रिय विद्यालंकार भी अच्छे लेखक हैं संस्कृत के, उन्होंने शास्त्री जी के निधन पर पूरे विश्व से जो संदेश आए हैं उनका संस्कृत में अनुवाद किया है। और एक लेख में विश्व की अनेक पत्रिकाओं में जो शास्त्री जी को लेकर के श्रद्धांजलियाँ अर्पित की गई, ऑर्गेनाइजर पत्रिका में और अन्य पत्रिकाओं में उनके संस्कृत में अनुवाद दिए गए हैं। जन्मेजय विद्यालंकार संस्कृत के अच्छे कवि हैं, उनकी कविता इसमें है। और अनेक लेखों में तो शास्त्री जी के संस्मरण है, उनके एक भाषण का अच्छा अनुवाद इसमें दिया गया है, गच्छत प्रगच्छत वीरा इस शीर्षक से। और हरिश्चंद्र रेणापुरकर खूब लिखते रहे हैं संस्कृत में कविताएँ। शास्त्री शोक लहरी शीर्षक से उनकी लंबी कविता इसमें है, करुण रस की कविता है। और धर्मदेव विद्या मार्तंड के संस्मरण हैं। धर्मदेव विद्या मार्तंड तो जाने माने।
व्यक्तित्व है हमारे समय के और हिंदी रक्षा समिति के प्रधान रहे हैं। हरिदत्त पालीवाल निर्भय स्वयं क्रांतिकारी रहे हैं, संस्कृत के पंडित रहे हैं। संस्कृत में क्रांतिकारी कविताएँ उन्होंने बहुत लिखी हैं, गीत बहुत लिखे हैं क्रांति विषयक और बहुत साहित्य उनका है, दुर्भाग्य से लुप्त हो गया, पत्रिकाओं में कुछ मिलता है। शोक विस्मय शोक विस्मय संवेगा नयने अश्मताम गते, इस शीर्षक से बहुत ही मार्मिक लेख है हरिदत्त पालीवाल निर्भय का। इसमें लंबा लेख है यह और इसमें कई संस्मरण हैं शास्त्री जी के संबंध में। गद्य बहुत ही प्रांजल लिखते हैं हरिदत्त पालीवाल निर्भय, कहानियाँ भी उन्होंने लिखी हैं। शास्त्री जी की लेखनी से जो प्रसूत हुआ है उसके भी अनेक उदाहरण संस्कृत अनुवाद में यहाँ पर प्रस्तुत किए गए हैं। मेरे पिताजी को सातवलेकर जी का हाथ का लिखा हुआ पत्र प्राप्त हुआ था। यह मैंने स्वयं, क्योंकि पत्र उस समय जो भी आते थे पिताजी के लिए आए हूँ, हम लोग पढ़ लेते थे। उस समय मैं बीए प्रथम वर्ष में पहुँचा था, ये पत्र आया था कि हे विद्वत वरेण्य, आप लाल बहादुर शास्त्री स्मृति अंक निकाल रहे हैं और आप हमारे अमृतलता के लेखक हैं, आप अपनी रचना इसमें भेजें। तो मुझे याद है कि मेरे पिताजी ने उसका उत्तर दे दिया था कि मैं इतनी, इतना व्यस्त हूँ कि तुरंत अब इस घटना पर मैं कुछ नहीं लिख पा रहा हूँ और मेरे लिए तुरंत लिख पाना संभव नहीं हो रहा है। उसमें कुछ डेट दी हुई, तिथि दी हुई थी कि इस तारीख तक अवश्य भेज दें। सातवलेकर जी इतने तत्पर थे कि उसका सात दिन बाद उनका उत्तर आ, उसका आया, प्रत्युत्तर आ गया कि आपके बिना हम कैसे प्रकाशित करेंगे, आप जो बन सके वह तो भेज दें तुरंत। उनके आग्रह को मान्य करते हुए मेरे पिताजी ने दो श्लोक फिर मंदाक्रांता में भेजे, वो इसमें प्रकाशित हैं। और पत्रिका आई, वो चर्चा करते थे हम लोगों से और जो एमए के छात्र आते थे उनके, उनको भी बताते थे कि देखो ये पत्रिका आई है छप करके। तो उन्होंने कहा कि हम केन उपनिषद पढ़ रहे थे तो हमारे मस्तिष्क में केन उपनिषद ही घूम रहा था उस समय, और ये दो बार सातवलेकर जी का पत्र आ गया। तो हमने फिर इस तरह के ही ये श्लोक लिख दिए और उनको ऐसे ही भेज दिए। केन केन इसमें आता है। <clears throat> लाभ सत्यम जगति महतो जन्मनः केन लब्धो, लक्ष्मी लोभो महति च पदे केन धीरेण मुक्तः, बहुवायासेष्वविरलतया केन कार्येषु भक्त्या आप्राणानप्यविगणयता पालिता सुप्रवृत्तिः, दुर्देवेऽस्मिन् जगति सुनयो रक्षितः केन देशे, रक्षास्माकं रिपुमहिजयः कारितः केन चासीत्, शान्ति शान्त्यस्मिन् स्याज्जगति जगति च हविर्जीवनं केन दत्तं, स्त्रीपुंसां स्त्रीपुंसामारधय जयिना लालबहादुरेण।
अब ये दो श्लोक उन्होंने लिखे हैं, लेकिन इसमें अद्भुत बात यह है कि चित्रकाव्य भी है। और ये छपा है तब पढ़ने पर पता चलता है कि इसमें चित्रकाव्य है। वो हमारे पिताजी की एक प्रवृत्ति यह थी कि वो हिंदी में भी कविता लिखते थे और संस्कृत में भी लिखते थे। तो प्रथमाक्षर मिला करके किसी का नाम आ जाए, प्रत्येक पद्य के प्रथमाक्षर मिला करके तो लाभ सत्यम जगति महतः जन्मना केन लब्धो, इसमें ला दीर्घ ला आया है। लक्ष्मी लोभो महति च पदे केन धीरेण मुक्ता, इसमें रस्वला आया है तो लाल हो जाता है। बहुवायासे बहुवायासे शविरलतया केन कार्येषु भक्त्या, इसमें बकार आ जाता है और हा प्राणानप्यविगणयता पालिता सुप्रवृत्ति, इसमें हा आ जाता है। तो लाल बहा, ये चार अक्षर चारों मंदाक्रांता के चरणों में आ जाते हैं। फिर दुर्देवेस्मिन चरति, दुर्देवेस्मिन जगति सुनयो रक्षितः केन देशे, इसमें दु और रक्षास्माकम, इसमें रकार, और फिर शांत्यस्मिन जगति च हविर, शांत्यस्मिन जगति च हविर जीवनम केन दत्तम, इसमें शाह, और स्त्री पुंसामारधय जैना लाल बहादुरेण, इसमें स्त्री। ये सारे ही अक्षर आठों लाल बहादुर शास्त्री के नाम के मंदाक्रांता के आठ चरणों में इन्होंने रख दिए हैं। अन्य इसमें अनेक उस समय के 1960 के आसपास जो लोग संस्कृत में अच्छी रचनाएँ कर रहे हैं, उनके इसमें कितनी सजग होकर के और सातवलेकर जी ने संपर्क किया इसमें। धर्मदेव विद्या मार्तंड का तो अच्छा लेख है ही, इसमें जगन्नाथ वेदालंकार जो अरविंद आश्रम में रहते थे, अरविंद पर उन्होंने खूब लिखा है, कपाली शास्त्री जी से अध्ययन उन्होंने किया है, उनकी रचना इसमें खूब छपती थी, उनका तीन पेज का इसमें लेख है। और श्री प्रकाश के लेख का जैसा मैंने कहा कि उन्होंने पत्र में लिखा है कि जो बन पड़ा मैं लिख के भेज रहा हूँ, आशा है कि आपके लिए उपादेय हो जाएगा, तो उनके लेख का इसमें अनुवाद दो पेजों में, दो पृष्ठों में इसमें दे दिया है। सेवाश्रम सिगरा वाराणसी में रह कर के उन्होंने ये भेजा है, जो गवर्नर रहे हैं। रंजन सूरी देव भी अच्छे लेखक हैं और महाप्राणो महामती श्री शास्त्री इस शीर्षक से उनका यह लेख छपा हुआ है। और <clears throat> सुब्रमण्यम शर्मा का इसमें लंबा लेख है और अन्य लोगों की भी कविताएँ हैं। के राजेंद्र शास्त्री अच्छे कवि रहे हैं, उनकी कविता है। विश्वनाथ केशव छत्रे संस्कृत के महाकवि हैं, खंडकाव्य भी इन्होंने लिखे हैं, नाटक भी लिखे हैं। इनका पूरा एक नाटक लाल बहादुर शास्त्री पर इस अंक में छपा है, अन्वर्थ को लाल बहादुरो भूत इस शीर्षक से। और इसमें देवी राम दुलारी शास्त्री जी की वृद्धा माता, ललिता देवी उनकी पत्नी, यशवंत राव जो रक्षा मंत्री थे, और गुलजारी लाल नंदा जो गृह मंत्री थे, स्वर्ण सिंह जो विदेश मंत्री थे, परराष्ट्र मंत्री उनको लिखा है और अर्जुन सिंह भी इसमें हैं और नौदल प्रमुख जो थे भारतीय सेना के, उनका नाम है, सोमण नाम दिया है। कोसिगिन रूस के प्रधानमंत्री, वो पात्र हैं, इसमें अयूब खान तो हैं ही। और बाकी द्वारपाल, दिवाकर, उषा, अरविंद कुछ कल्पित पात्र हैं। ये नाटक लाल बहादुर शास्त्री जी के अंतिम दिनों की झांकी देता हुआ संस्कृत में छोटा नाटक है, ये विश्वनाथ केशव छत्रे ने लिखा। और ये लोग गणेश भूषण शर् गणेश राम शर्मा भी बड़े कहानीकार, कथाकार संस्कृत के रहे हैं, जयपुर में रहते रहे हैं, राजस्थान में, और इन्होंने भी इसमें लेख दिया है। ये कितनी उत्तम पत्रिका लाल बहादुर शास्त्री पर दुर्लभ सामग्री के साथ श्रीपाद दामोदर सातवलेकर ने उस समय निकाली थी, ये हम इसमें देखते हैं। तो स्वल्प चर्चा जितनी हो सकती थी, और भी अनेक रचनाएँ पत्रिकाओं में लाल बहादुर शास्त्री पर संस्कृत में आई हैं। अपने सीमित ज्ञान और सीमित समय में, सीमित शक्ति से जितनी चर्चा मैंने, मैं कर सका उतनी चर्चा मैंने की है, क्योंकि संस्कृत जगत लाल बहादुर शास्त्री का भी स्मरण करता है, गांधी का भी बहुत आदर से स्मरण करता है, उनको गाली नहीं देता संस्कृत का पंडित, और नेहरू का भी उसी आदर से स्मरण करता है। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।